Hey guys, मैं हूं Sachin Nigam और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्पाइडरमैन 3 के बारे में। अब आपको पता है कि मार्वल का फैन बेस आज के डेट में दो चीजों में डिवाइड है। कुछ लोग कह रहे हैं कि स्पाइडरमैन 3 एक स्पाइडरवर्स मूवी होने वाली है, कुछ लोग कह रहे हैं ये सब बेकार की बातें हैं और स्पाइडरमैन 3 एक स्पाइडरवर्स मूवी नहीं होने वाली है। काफी लोग तो ये भी बोल रहे हैं कि टॉम हॉलैंड के स्पाइडरमैन को एक मेंटोर की जरूरत क्यों पड़ती है, बार बार उसकी मूवी के अंदर एक ऐसा पर्सन क्यों डालना होता है, क्यों स्पाइडरमैन पे हम भरोसा नहीं कर सकते। सारे के सारे डाउट क्लियर करने वाला हूं आज इस वीडियो में। अपना पर्सपेक्टिव भी बताऊंगा और आपका पर्सपेक्टिव आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। हे गाइस, मैं हूं Sachin Nigam, let's begin the video. अब अगर चैनल पे आई गए हो तो सब्सक्राइब करो और आधा काम मत करना, बेल आइकन दबा के ऑल पे जरूर क्लिक करना। सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि स्पाइडरमैन को एक मेंटोर की जरूरत क्यों होती है, क्योंकि आजकल मैं काफी वीडियो देख रहा हूँ और I think पीजे ने भी एक वीडियो बनाई थी जिसमें उसने बोला था कि स्पाइडरमैन को अकेले काम क्यों नहीं करने देते। मैं आपको साफ साफ बताना चाहूंगा, एक्चुअली में स्पाइडरमैन की मूवी MCU के अंदर यानी मार्वल के बैनर के अंदर नहीं बन सकती। वो एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट के अंदर फंसा हुआ है कि अगर उसको स्पाइडरमैन की मूवी बनानी पड़ेगी तो कोई एक मार्वल का कैरेक्टर उनको डालना पड़ेगा, जैसे कि हल्क के साथ है। अगर हल्क की आप सोलो मूवी बनाना चाहते हो तो उसके अंदर भी आपको एक कैरेक्टर यूज करना पड़ेगा, इसलिए अभी तक हल्क की सोलो मूवी नहीं आई है, क्योंकि जो हल्क के राइट है वो यूनिवर्सल स्टूडियोज के पास है। सेम कहानी स्पाइडरमैन के साथ में है। अगर सोनी यूनिवर्स के अंदर जो सारे के सारे कॉन्ट्रैक्ट है, जो राइट्स हैं वो सोनी के पास है, और अगर मार्वल उसका इस्तेमाल करना चाहती है तो उनको कोई कैरेक्टर जोड़ना पड़ेगा। तो इसलिए फर्स्ट मूवी के अंदर देखा रॉबर्ट डाउनी जूनियर, सेकंड में हमने देखा निक फ्यूरी और हैप्पी होगन, और थर्ड मूवी के अंदर हमें देखने को मिलने वाला है डॉक्टर स्ट्रेंज यानी बेनेडिक्ट कम्बरबैच। तो ऑब्वियसली उनको कोई ना कोई कैरेक्टर ऐड करना पड़ेगा, उसके अलावा स्पाइडरमैन की अकेले मूवी नहीं बना सकते। तो I hope आपका डाउट अब क्लियर हो गया हो। सेकेंडली बात करते हैं इस मूवी के बारे में। अब काफी लोग ये बोल रहे हैं कि ये मूवी एक स्पाइडरवर्स होने वाली है, मैं भी उनमें से एक हूँ, और काफी लोग ये भी बोल रहे हैं कि ये मूवी स्पाइडरवर्स नहीं होने वाली है। हाँ, मैं मानता हूँ कि ये मूवी अगर वो स्पाइडरवर्स बनाते हैं तो कुछ जल्दी हो जाएगी और शायद टॉम हॉलैंड को जो तीसरी मूवी उनको मिलनी चाहिए वैसी वो नहीं मिल पाएगी। आप सिंपल सा लॉजिक लेके चलो, अगर आज की डेट में स्पाइडरमैन 3 हमारे सामने बनने वाली है और इसमें टोबी मैगवायर और एंड्रू गारफील्ड के स्पाइडरमैन भी आ जाते हैं, तो कहीं ना कहीं लोग टॉम हॉलैंड के स्पाइडरमैन को भूल जाएंगे, ये कंफर्म है। क्योंकि आप भी जानते हो और मैं भी जानता हूँ, हम लोगों का जो बचपन का स्पाइडरमैन था वो था टोबी मैगवायर, और टोबी मैगवायर के स्पाइडरमैन को देखने के लिए लोगों की आंखें तरस रही हैं। तो ऑब्वियसली अगर टोबी मैगवायर का स्पाइडरमैन आता है और उसके ऊपर से एंड्रू गारफील्ड का स्पाइडरमैन आता है जिसकी फैन बेस बहुत तगड़ा है, जिसका फैन फॉलोइंग बहुत तगड़ा है, तो टॉम हॉलैंड का जो स्पाइडरमैन है वो कहीं ना कहीं ओवर शैडो हो जाएगा और लोग उस पर ध्यान नहीं देंगे। तो मेरे ख्याल से ये टॉम हॉलैंड के स्पाइडरमैन के साथ नाइंसाफी होगी। प्रीवियसली मुझे ऐसा लग रहा था कि एक्चुअली में स्पाइडरवर्स मूवी होने वाली है, बट अब मैं बात कर रहा हूँ अपने सोर्सेज से। तो जैसे कि मैंने आपको बोलता कि अगर मुझे जो भी अपडेट आएगी मैं आपको तब बताऊंगा जरूर। तो अभी जो अपडेट हमारे सामने आई है वो ये है कि टॉम हॉलैंड ने अभी फिलहाल जो है स्पाइडरमैन 3 की शूटिंग शुरू नहीं की है। बाकी जो कास्ट है उन्होंने तो शूटिंग शुरू कर दी है। अभी फिलहाल वो न्यूयॉर्क में शूटिंग कर रहे हैं, उसके बाद वो अटलांटा जाएंगे और अटलांटा में जाने के बाद वो वहाँ पे शूटिंग करेंगे। तो फिलहाल मैं आपको बताना चाहूँगा, नेड जो कैरेक्टर प्ले करते हैं वो, साथ साथ जेंडेया और आंट मे का कैरेक्टर यानी मरिसा टोमे, ये तीनों पहुंच चुके हैं अपने सेट पर, शूटिंग करना शुरू कर चुके हैं, फोटोग्राफी शुरू हो चुकी है और जल्दी ही हमें स्पाइडरमैन की कुछ अपडेट देखने को मिलेगी।
अब बात करते हैं कि एक्चुअली में क्या ये मूवी स्पाइडरवर्स होने वाली है, तो इसका जवाब है हमें नहीं पता। देखो सिंपल सा लॉजिक है, अगर आप चाहते हो कि स्पाइडरमैन की मूवी स्पाइडरवर्स हो, आप डेफिनेटली ये बात चाहोगे जरूर, लेकिन मैं भी ये बात चाहता हूँ, सब लोग ये बात चाहते हैं, लेकिन जैसे कि मैंने आपको प्रीवियसली बताया कि टॉम हॉलैंड के स्पाइडरमैन पे ओवरशैडो ना हो जाए, इसलिए शायद मार्वल ये मूव नहीं खेलेगा। सोनी ने लास्ट वेनम मूवी के अंदर ये बोला था कि हम चाहते थे वेनम का एक कैमियो या फिर स्पाइडरमैन का कैमियो एक दूसरे की मूवी में इंक्लूड करना, लेकिन मार्वल ने बोला कि भाई थोड़ा जल्दी हो जाएगा, अभी आप ये काम मत करो। और अभी जो रूमर चल रहा है वो ये है कि टोबी मैगवायर की स्पाइडरमैन 4 और एंड्रू गारफील्ड की अमेजिंग स्पाइडरमैन 3 शायद आ सकती है, शायद आने के चांस है। और मुझे ऐसा लगता है कि अगर स्पाइडरमैन 4 यानी टोबी की 4 और एंड्रू गारफील्ड की स्पाइडरमैन 3 अगर ये मूवी आती है, उसके बाद ही स्पाइडरमैन का जो स्पाइडर वर्स है उसको इंट्रोड्यूस करना चाहिए। लेकिन अगर स्पाइडरमैन 3 के अंदर ही वो इंट्रोड्यूस कर देते हैं तो मुझे नहीं पता मार्वल इसको कैसे पुल ऑफ करेगा। चाहता मैं यही हूं कि एक्चुअली में स्पाइडरमैन 3 एक स्पाइडरवर्स मूवी हो, लेकिन अगर ऐसा वो करते हैं तो मुझे ये नहीं पता है कि टॉम हॉलैंड के स्पाइडरमैन को ओवरशैडो होने से कैसे रोकेंगे, क्योंकि ऑब्वियसली जब टोबी आएंगे तो उनको तो पूरा स्क्रीन टाइम चाहिए। कुछ रूमर्स की माने तो मैं आपको बता दूं रूमर्स क्या चल रहे हैं। रूमर्स ये कह रहे हैं कि एंड्रू गारफील्ड ने तो स्पाइडरमैन 3 का जो कॉन्ट्रैक्ट था वो साइन कर लिया है, लेकिन टोबी मैगवायर अभी ये बोल रहे हैं कि भाई मुझे पैसे से मतलब नहीं है, पैसे तुम्हें जितने देने उतने दो, बट मैं स्क्रीन टाइम ज़्यादा चाहता हूँ। और उनकी बात गलत भी नहीं है, क्योंकि ऑब्वियसली अगर वो 2 मिनट का कैमियो देंगे या फिर 10 सेकंड का कैमियो देंगे तो उनका कैमियो वेस्ट हो जाएगा। हम नहीं चाहते कि सिर्फ और सिर्फ टोबी मैगवायर की शक्ल दिखाई जाए, हम चाहते हैं उनका स्पाइडरमैन हमें दिखाया जाए लड़ते हुए एक अच्छे सीन में, कुछ अच्छे से तरीकों से हमें वो चीज़ इंट्रोड्यूस की जाए, तो सारे के सारे फैंस के लिए बहुत अच्छी बात होगी। तो अभी ये रूमर चल रहा है कि टोबी सिर्फ ये बोल रहे हैं कि मुझे थोड़ा सा स्क्रीन टाइम दो, 10 से 15 मिनट तो एटलीस्ट मुझे दो। अगर 10 मिनट उनको मिल जाते हैं शायद वो कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लेंगे। मैं दोबारा बोल रहा हूँ ये सिर्फ एक रूमर है, इसके बारे में कोई कंफर्मेशन नहीं है। अब अगर आगे बात करें कि इस बात की क्या चांसेस हैं कि स्पाइडरमैन मूवी एक स्पाइडरवर्स मूवी होने वाली है, तो इसके चांसेस बड़े ही लो हैं मेरे हिसाब से। अब इलेक्ट्रो इस यूनिवर्स में कैसे आने वाला है हमें नहीं पता, डॉक्टर स्ट्रेंज का रोल इस मूवी के अंदर क्या होने वाला है हमें नहीं पता। अभी अर्ली स्पेकुलेशन हम नहीं कर सकते। मैं आपको बोल दूं कि भाई स्पाइडरवर्स मूवी होने वाली है, फिर आप बाद में मुझे बोला कि भैया आप तो गलत बोल रहे थे, उससे कोई फायदा नहीं है। इसलिए अभी मैं आपको बताना चाहता हूँ ये सारे के सारे सिर्फ और सिर्फ रूमर्स हैं, और जैसे ही मुझे कोई कंफर्मेशन मिलेगी उसके बाद ही मैं आपको बताऊंगा कि स्पाइडरमैन की इस मूवी के अंदर क्या होने वाला है। लेकिन हाँ, मैं ये बात जरूर जानता हूँ कि अगर ये मूवी एक स्पाइडरवर्स मूवी होने वाली है, जो कि सोनी एक्चुअली में प्लान कर रहा है, मैं आपको पहले बता दूं सोनी एक्चुअली में प्लान ये कर रहा है कि उनको एक स्पाइडरवर्स मूवी बनानी है लाइव एक्शन, जिसमें वो सारे के सारे यूनिवर्स को जोड़ देंगे। लेकिन ये प्लान कब एग्जीक्यूट होगा, ये प्लान कब हमारे सामने आएगा, इस प्लान को कब रियल शेप दी जाएगी, हमें नहीं पता है। लेकिन मैं तो यही चाहूंगा कि स्पाइडरमैन 3 एक स्पाइडरवर्स मूवी हो। आप अपने व्यू जो है कमेंट सेक्शन में जरूर बताना।
तो thank you so much for watching this video. क्या आप ये मानते हैं कि ये मूवी एक स्पाइडरवर्स मूवी होने वाली है? कमेंट सेक्शन में मुझे बताना जरूर। और अगर आपको लगता है कि ये मूवी सिर्फ स्पाइडरमैन 3 मूवी होने वाली है, कुछ ज्यादा नहीं होने वाला, और ये भी बात आप कमेंट सेक्शन में जाके जरूर बताना मेरे को। Thank you so much for watching this video. Spiderman की कवरेज कैसी लग रही है, एक एक चीज अपने चैनल पर कवर करने की कोशिश कर रहा हूं, इसलिए give a like on this video, share this video with all your friends. Thank you so much for watching this video. मैं हूं Sachin Nigam, मिलूंगा आपसे अगली वीडियो के अंदर। Bye guys, take care, love you all and have a great amazing day.